शाजिन खाना आ गया जो। अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो जी होने वाली है बहुत ही ज़बरदस्त, क्योंकि आज की वीडियो में आप लोगों के साथ मैं अपना फेवरेट face mask भी शेयर करने वाली हूँ और हेयर मास्क भी शेयर करने वाली हूँ। अच्छा जी, अभी मैं यहाँ पर ये बास्केट सेट कर रही थी। अच्छा, ये मैं लाई थी लास्ट वीकेंड पर और मैंने कहा चले इसके अंदर मैं रखती हूँ एक गिलास और बच्चों की वाटर बॉटल, क्योंकि जब मुझे किचन क्लीन करना होता है ना उस टाइम फिर सारी चीज़ें मुझे एक एक करके उठानी पड़ती हैं। इससे क्या है कि आराम से बास्केट को उठाएँ आप और जो है ना नीचे से क्लीन कर लें, और जो भी चीज़ आपको इसमें से यूज़ करनी होती है, वाटर बॉटल, गिलास या फीडर, तो वो सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं। आराम से आप उठा के यूज़ भी कर सकते हैं और वॉश भी कर सकते हैं। तो ये मुझे बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा था कॉर्नर। और अभी जी मैं बना रही थी अपने लिए अनार और चुकंदर का जूस। अच्छा, इसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी शायद आप लोगों के साथ शेयर की हुई है। और अभी जो है ना मैं जूस बनाऊंगी और उसके बाद जो है ना फिर मुझे लेना है शावर, और आज मुझे लगाना है हेयर मास्क, तो वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, जो कि मैं पिछले 10-12 साल से यूज़ कर रही हूँ और बहुत ही अच्छे इसके रिज़ल्ट मिलते हैं। और जो हेयर मास्क हम बनाएंगे उसके लिए जो भी हमें चीज़ें चाहिए होंगी ना वो हमें घर से, मतलब हमारे किचन से ही मिल जाती हैं, तो टेंशन लेने की बिल्कुल कोई बात नहीं है। और यहाँ पर जी साथ साथ मेरा जूस भी रेडी हो रहा है। अनार को मैंने निकाल लिया था और चुकंदर को भी काट के ना तो ब्लेंडर में डाल के बस इसको ब्लेंड कर लेती हूँ और उसके बाद इसको आपने स्ट्रेन कर लेना है, तो बस ये जूस बनकर रेडी हो जाता है। और इसके अंदर मैंने हाफ लेमन डाल दिया था। अगर आपको ब्लैक सॉल्ट डालना है तो वो डाल लें, लेकिन इसके अंदर आपने शुगर नहीं डालनी है। अगर आप वेट कम कर रहे हैं तो उस टाइम पर भी ये वाला जूस बनाकर पी सकते हैं। काफ़ी देर तक आपका जो है ना पेट इससे भरा रहता है, आपको भूख भी नहीं रखती है और हेल्दी भी होता है। हमारे स्किन और बालों के लिए ये बहुत अच्छा होता है। और
This. Hey. Hey. Peace.
उधर रख दो अंदर।
This.
तो बंदे का पुत्र बन जा है ना।
Hiya.
और बस जी मैं यहाँ पर बैठ के जूस पी रही थी और शाहजन की मस्तियाँ तो आप लोगों ने देख ली होंगी। इसका काम यही होता है कि जब भी मैं कॉफ़ी या जूस पी रही होती हूँ ना, इसने कुछ ना कुछ अंदर डालना होता है या कुछ मेरी तरफ फेंकना होता है जानबूझ के। इसको ये नहीं पता कि आगे से जो है ना होने वाला क्या है। खैर जी, यहाँ पर फिर मैं आ गई थी बर्तन वॉश करने के लिए। वैसे तो मैंने जूस पीने से पहले ही बर्तन वॉश किए थे, नहीं तो फिर मुझे ये डर होता है कि अंदर सारा कुछ जम ना जाए और फिर डबल मेहनत लगती है। और पहले तो मैंने बर्तन वॉश किए थे और उसके बाद जो है ना मैंने जूस पिया था, लेकिन वीडियो जो है ना वो आगे पीछे हो गई। खैर जी, अभी मैं बर्तन वॉश कर लूँगी। बर्तन वॉश करने के बाद जी फिर बच्चों को कुछ खिलाना है और उनको जो है ना फिर टीवी लगा के दे दूंगी ताकि वो आराम से बैठ के टीवी देखें और उसके बाद जो आगे के मेरे काम है ना उनको मैं कंटिन्यू करूँ, क्योंकि मुझे हेयर मास्क बनाना है और फिर बालों में लगाना भी है। इसके लिए काफ़ी टाइम भी चाहिए होता है और बच्चे भी इस टाइम पर बहुत तंग करते हैं। अच्छा जी, यहाँ पर मैंने ले लिया है अदरक और साथ में एक प्याज ले लिया है और एक मैंने ले लिया है आलू। आधा आलू है जिसको मैं आधा पहले यूज़ कर चुकी हूँ अपनी स्किन के लिए, तो आधा जो बचा हुआ था इसको मैं आज यूज़ करने वाली हूँ। अदरक को जी मैं कर लूँगी कद्दूकश और उसके बाद जो प्याज है ना उसको भी आपने कट कर लेना है। आप चाहें तो इस तरह कद्दूकश करके इसका जूस निकाल सकते हैं और प्याज का भी इसी तरह जूस निकल आता है, लेकिन ठीक से नहीं निकलता, तो इसलिए जी मैंने इसको अदरक को कद्दूकश कर लिया था और प्याज को भी कट करके ना ब्लेंडर में मैंने कहा ब्लेंड कर देती हूँ। अच्छा, अदरक का जूस तो ऐसे ही निकल आता है, लेकिन मैंने सोचा इसको भी साथ में ही डाल देती हूँ। इसका जी हमें चाहिए होगा जूस। मैंने एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का लिया था और साथ में जो है ना मैंने एक प्याज लिया था नॉर्मल साइज़ का। और बस ही इसके अंदर आपने पानी नहीं डालना है, बस ऐसे ही इसको ब्लेंड कर लेना है। तो ये बहुत ही आराम से ब्लेंड हो जाता है क्योंकि प्याज सॉफ्ट है और जो अदरक है ना उसको भी मैंने क्रश करके डाला है। तो बस जी इसको मैंने ब्लेंड कर लिया है और स्ट्रेनर से अब इसको हमने कर लेना है स्ट्रेन, क्योंकि ऐसे तो निकलेगा नहीं, आपने स्पून के साथ प्रेस करना है तो इसका जूस जो है ना आराम से निकल आता है। अच्छा, मैं तो उसी तरह से ऑनियन का जूस निकालती हूँ, आपको जिस तरह इजी लगता है आप वैसे ही जो है ना बस आपको प्याज का जो जूस है ना वो चाहिए होता है। तो बस ये प्याज का पानी यहाँ पर निकाल लेना है और उसके बाद इसके अंदर जाएंगे मेन इंग्रेडिएंट्स। अच्छा, ये इतना मैजिकल इसको हेयर मास्क कह सकते हैं। मैं इसको तकरीबन आठ नौ साल से यूज़ कर रही हूँ और ये वाला हेयर मास्क मुझे मेरी फ्रेंड ने बताया था, मैं उसको आज तक दुआएं देती हूँ क्योंकि स्टार्टिंग में मेरा बिल्कुल दिल नहीं करता था इसको लगाने का कि प्याज का पानी कौन बालों में लगाए, लेकिन अब मुझे इसकी आदत हो गई है और उसके रिजल्ट बहुत ही अमेजिंग मिलते हैं। आप चाहें तो इस पानी को ऑयल के अंदर मिक्स करके भी लगा सकते हैं, अगर आप चाहें तो इसको दही के अंदर भी लगा सकते हैं। तो मैंने टू टेबल स्पून इसके अंदर योगर्ट डाला है और अच्छे से आपने इसको मिक्स कर लेना है। और दो इसके अंदर विटामिन ई के कैप्सूल जाएंगे, अगर आपके पास हैं तो वो डाल दें, अगर नहीं भी हैं तो स्किप कर दें, लेकिन इस मास्क को आप लगा सकते हैं। मेरे पास ख़त्म हो गए थे तो मैंने आज नहीं डाले हैं, वरना मैं इसके अंदर दो विटामिन ई के कैप्सूल डालती हूँ और फिर इनको इसको बालों में लगा देती हूँ। बहुत ही अच्छा सा ये मास्क बनता है। और पहले आपने बालों को ब्रश करना है और उसके बाद अपने बालों में ये मास्क लगा लेना है। उसके बाद आपके पास इस तरह की कोई भी शावर कैप है तो वो पहन लें, नहीं तो जो नॉर्मल शॉपर होता है वो भी आप ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास छोटा हेयर टावल है तो वो भी ले लें। बस ये है कि आपने अपने हेयर को कवर करके रखना है और दो घंटे के बाद आपने शावर ले लेना है। शावर लेने के बाद कोई भी आप जो सीरम लगाते हैं वो अपने बालों में सीरम लगा दें और उसके बाद बहुत ही अमेजिंग आपको रिजल्ट मिलती है। इससे hair fall भी ख़त्म होता है, आपका डेंड्रफ भी ख़त्म होता है, इससे आपके बालों की ग्रोथ भी फास्ट होती है। और यहाँ पर मैंने निकाल लिया था पोटैटो का जूस। अभी मैं बनाने लगी हूँ जी face mask. और ये वाला जो face mask है ना मेरा ऑल टाइम फेवरेट है रिंकल्स के लिए। अगर आपकी स्किन पे छाइयाँ हैं, मलास्मा है, अनइवन टोन स्किन हो चुकी है, पैचेस पड़ चुके हैं, तो उसके लिए बहुत ही अमेजिंग है। इसके अलावा आपकी स्किन को स्मूथ भी बनाता है और आपके रिंकल्स के लिए बहुत अच्छा है, आपकी स्किन को भी ये टाइट करता है Face Mask, क्योंकि इसके बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट हैं। यहाँ पर जी मैंने पोटैटो का जूस ले लिया था, हाफ पोटैटो मैंने लिया था और हाफ स्पून मैंने कॉफ़ी ली थी, उसका मैंने पाउडर बना लिया था। और थोड़ा थोड़ा आपको करके डालना है, क्योंकि अगर जूस कम हो जाएगा तो फिर आपको दोबारा से पूरी मेहनत करके जूस निकालना पड़ेगा। तो मैंने थोड़ा थोड़ा करके कॉफ़ी को डाला है ताकि जो है ना अच्छे से ये Face Mask बनकर रेडी हो जाए। बस ये है कि इसको जब मिक्स कर रहे होते हैं ना उस टाइम पर थोड़ा टाइम लेते हैं ये Face Mask बनने में, काफ़ी टाइम लगता है इसको मिक्स करने में। और उसके बाद जो है ना ये कुछ इस तरह का क्रीमी टेक्सचर इसका आ जाता है। और अच्छे से अपने फेस को वॉश करना है और उसके बाद जो है ना फेस पर इसको अप्लाई कर दें और पंद्रह मिनट के बाद नॉर्मल वाटर से अपने फेस को वॉश करें। और उसके बाद जो भी आपका फेवरेट मॉइस्चराइज़र या डे क्रीम है वो आप अपने फेस पर ज़रूर लगा लें। अच्छा, आप इसको बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं, मतलब आप इसको एक ही साथ बना लें और फिर दो तीन बार अपने फेस पर आराम से इसको अप्लाई कर लें। वीक में मतलब आप तीन बार इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं। इसके बहुत ही अमेजिंग आपको रिजल्ट मिलते हैं। और यहाँ पर जी मैंने अपने चूचू के साथ थोड़ी सी लाडियाँ की, जो कि आराम से बैठ के गुड बॉय बन के खेल रहा था और दूसरा बैठकर टीवी देख रहा था। और यहाँ पर फिर मैं आ गई थी अगेन बर्तन वॉश करने, क्योंकि जूस बनाया था उस टाइम बर्तन वॉश किए और उसके बाद अभी जब मैंने हेयर मास्क बनाया उस टाइम पर देखिए कितने बर्तन हो गए थे। बर्तन वॉश किए और उसके बाद यहाँ पर मेरी एक फ्रेंड आ गई थी और उनके लिए जी फिर मैंने जल्दी से चाय बना ली थी, साथ में शामी फ्राई कर लिए थे और बैठ के जी हमने चाय को इंजॉय किया। और उसके बाद जी फिर नेक्स्ट डे था और नेक्स्ट डे फिर हम पहुँच गए थे जी सीधा पार्क में। और आज जी हम बच्चों को पार्क लेके आए हुए थे, क्योंकि फिर आगे से तो गर्मी स्टार्ट हो जाएगी, मतलब गर्मी अब स्टार्ट हो चुकी है, लेकिन आज वेदर अच्छा था, हवा चल रही थी, तो बच्चों ने खूब फन किया था। ये लोग जी प्लेन लेके आए थे और उनका ये प्लेन फिर हम साथ लेके गए थे कि चलें यहाँ पर हवा भी होगी और खुली जगह भी होगी, तो आराम से जो है ना अपने प्लेन को उड़ा लें, क्योंकि आजकल हमने जब भी बाहर निकलना होता है तो उनका प्लेन साथ रख लेते हैं ताकि ये लोग बाहर उड़ा लें, घर में तो उड़ नहीं सकता। लेकिन जैसे ही शाहजैन पार्क में आता है तो शाहजैन को अपना प्लेन भूल जाता है, लेके शाहजैन आता है, लेकिन पार्क में आके छोटा ही खेलता है प्लेन के साथ। छोटा और उसके पापा जो है ना यहाँ पर प्लेन के साथ खेल रहे थे और शाहजैन जो है ना यहाँ पर बस अपने ही फन में लगा हुआ था। और मैं यहाँ पर बैठ कर जी मौसम को एंजॉय कर रही थी और बच्चे अपने पापा के साथ खेल रहे थे। और बच्चों के लिए हमने बेक पोटैटो भी ऑर्डर कर दिया था। यहाँ पर इस पार्क में बेक पोटैटो इतना मज़े का मिलता है, जो कि मैं तकरीबन अपनी काफ़ी वीडियोस में शेयर कर चुकी हूँ, क्योंकि ये मुझे भी पसंद है और बच्चे भी इसको काफ़ी शौक से खाते हैं, बच्चों को भी काफ़ी पसंद है।
शाजिन खाना आ गया जो। यस।
तो बस जी, क्योंकि इसके अंदर स्वीट कॉर्न भी डाले होते हैं, चीज़, सोया सॉस और बहुत ही टेस्टी होता है और स्पाइसी नहीं होता, लेकिन बच्चों को ये काफ़ी पसंद आता है। और दोनों भाई यहाँ पर बैठ के इसको एंजॉय कर रहे थे। पार्क में खूब फन करने के बाद जी यहाँ पर पास में ही शॉपिंग सेंटर है, तो हम वहाँ पर आ गए थे कि इनको कोई टॉयज़ लेके दे दें, क्योंकि संडे वाले दिन ना इनके पापा का क्या होता है कि इनको कोई ना कोई टॉयज़ ज़रूर लेके देते हैं। और बस यहाँ से इनको टॉयज़ लेके दिए।
और ये है जी हमारे मिट्टू साहब। ओ मिट्टू अच्छा, मैं कब से वीडियो बना रही थी तो उसको गुस्सा आ रहा है कि मुझे लिफ्ट ही नहीं करा रही है। हाँ, मिट्टू को तो मैं वीडियो में नहीं लाती हूँ, भूल जाती हूँ मैं मिट्टू को। हाँ, मिट्टू नाराज हो रहा है। मिट्टू क्या हुआ?
<laughs> शाहजन भाई को दे दो ना कैप्टन अमेरिका, कैप्टन अमेरिका दे दो।
No.
One, give me one Captain America
No.
please.
No, no, no.
No share.
And your friend. W, V, U, V.
और बस से फिर हम घर आ गए थे और फिर ये नेक्स्ट डे था और यहाँ पर बच्चे जो है ना फाइट कर रहे थे।
शाहजहां ने भी तो भाई का कैप्टन अमेरिका लिया है ना।
हालांकि, अ, दोनों की अपनी अपनी चीज़ें होती हैं, लेकिन एक ही टाइम पे दोनों को एक ही चीज़ चाहिए होती है और फिर लड़ते भी हैं और एक दूसरे को डांटते भी हैं। लेकिन ये है कि छोटा मान जाता है लेकिन बड़ा जो है ना वो नहीं मानता है। और अभी जी हो गई थी हमारी डोर पर बेल और बच्चे दोनों बहुत ही खुश हो रहे थे कि कौन है। अच्छा, इनके पापा लेके आए थे ग्रोसरी और ग्रोसरी उन्होंने बाहर रख दी थी, उनको किसी काम से जाना था तो उन्होंने कहा मैं अंदर आऊँगा तो ये वापस नहीं जाने देंगे, आप लोग ग्रोसरी उठा लो, मैं थोड़ी देर तक आता हूँ।
वेट वेट,
लेकिन बच्चे यहाँ पर इतना खुश हो रहे थे कि पापा आ गया या फिर अंकल आ गया, कौन आया है।
ओ पापा लेके आए अंदर ले।
तो शाजिन जाकर चेक कर रहा था कि पापा लेके आया है, पापा किधर है, लेकिन पापा तो जा चुके थे और छोटे साहब यहाँ पर मेरी हेल्प करने में लगे हुए थे। माशाल्लाह है तो ये छोटा, लेकिन हर काम में मेरी हेल्प करने में लगा होता है, चाहे इससे वो काम हो या ना हो। और बस ये है मेरी आज की वीडियो। होपफुली कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।